सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बुटा सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाई प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाई जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाए जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आदी-ादी सुविधाई प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रूत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कम्प्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने ही दू शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत है अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगएर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है, क्या ये सत्य है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वर टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं ये सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिल्कुल रोहन, कृपया बैट जाईए, मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ, बाकी आप लोग भी बैट जाईए, जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है? कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है, जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है हम कम्प्यूटर से क्या क्या करा सकते है? कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वो मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकेट बुक कर आई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है, सूचनाए एकत्रित की जा सकती है, खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं, और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है, अब हम कंप्यूटर वह उसके विभिन हिस्सों के बारे में सी किसी कार्य को पूरा करने के लिए कम्प्यूटर निर्दिशों की जिन सम्मोह या सम्मोहों का पालन करता है उन्हें software कहते हैं आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सबी आइकन्स सौफ्ट्वेर होते हैं हां रोहन, software कम्प्यूटर में प्रग्राम होते हैं पहला, Input Device, दूसरा, Processing Device, तीसरा, Output Device. जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए बीजल अत्वा पेट्रोल की आवशक्ता होती है, ठीक उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने, निर्देश अत्वा सुचनाई संकलित कर, विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है. इन चित्रों को देखो, ये कुछ Input Devices हैं, जिनका प्रेयोग कम्प्यूटर में होता है. ये Input Device निम्न है, Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone, Keyboard और Mouse प्राथमिक Input Devices हैं. यह बिल्कुल Typewriter के Keyboard की दरा दिखता है. हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है. सामाने Keyboard के बटनों के साथ, इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं. क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किस लेकिया जाता है? अंक बटनों की साहईता से कैलकुलेटर की भाती कंप्यूटर में अंक भरे जाते हैं. नविकेशनल बटन मार्ग दरशक बटन होते हैं, जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं. प्रोग्राम में पेज अप बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में End बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनिय विशय में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलीट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर बाईं और मिटाता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं, ज्यादतर लेख संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। ज्यादतर लेख संपादन प्रोग्रामों में दाईं की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर दाईं की और ले जाता है। क्रिया समाप्त कर देता है। अब हम माउस के बारे में सीखते हैं। से कंप्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आई जा सकते हैं। माउस पर दो बटन भी होते हैं। माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है। जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है। ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं। माउस के बाएं बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है। माउस के बाएं बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है। माउस के दाए बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा। घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है। उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं, वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं। या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिणाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउट्पुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathode Ray Tube और Flat Panel Display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे Soft Copy कहते हैं और उसे च्छाप कर निकालता है जिसे Hard Copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को Soft Copy कहते हैं तथा उसे के च्छपे हुए को Hard Copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Injet Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने अथवा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये Speaker की तरह कोते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ति आउटपुट सुन सकता है Projector एक आउटपुट यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर प्रोजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की इंपुट, प्रोसेसिंग व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में बारे में जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह कम्प्यूटर डाटा संचित करता है जिसे कम्प्यूटर मेमरी कहते हैं कम्प्यूटर की मेमरी दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य मेमरी और दुटियक मेमरी मुख्य प्राथमिक मेमरी बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अत्वा RAM होता है कंप्यूटर की गती RAM पर निर्भर करती है डाटा और निर्देश मुख्य मेमरी में संचित रहते हैं जहां से ये प्रोसेस कर रिजल्ट प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते है RAM बहे मेमरी होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किये जाते है कंप्यूटर की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory बहे मेमरी है जो RAM का अंग होती है और प्रोसेसर के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्रातमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित data को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक memory का प्रयोग करते हैं चुकि computer दुवित्यक memory पर सुरक्षित data को सीधे process नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुध्यक मेमरी की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक कम्प्यूटर डाटा को अबने मेमरी में कैसे सुरॉप्चित करता है? कम्प्यूटर सभी सुचनाएं केवल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली बाइनरी डिजिट अर्थात 1 अथवा 1 0 को बिट कहते हैं 8 बिट्स के ग्रुप को एक बाइट कहते हैं इस सार्णी को देखो, इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और हार्डवेर को नियंत्रत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं सौफ्टवेर कहलाते हैं सौफ्टवेर प्रोग्राम्स निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो कम्प्यूटर को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है सौफ्टवेर दो प्रकार के होते हैं एप्लिकेशन सौफ्टवेर और सिस्टम सौफ्टवेर एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर वो प्रोग्राम होते हैं जो उप्योग करता को कम्प्यूटर में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर के उदाहरन हैं जो प्रोग्राम कम्प्यूटर हाडवेर से सीधे जुड़े होते हैं सिस्टम सॉफ्ट्वेर कहलाते हैं कम्प्यूटर चलाने के लिए आपको एक ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यक्ता होती है जो एक सिस्टम सॉफ्ट्वेर है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस एक्टिविटी में भाग लेते हैं अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूगी सबसे पहले मैं आपको कम्प्यूटर के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह मॉनिटर है यह टेलिविजिन की तरह है और इसकी स्क्रीन पर आउटपुट देखा जाता है यह सिस्टम बॉक्स है इसमें सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट अर्थात सीपीउ होता है यह सीपीउ ही कम्प्यूटर का मुख्य दिमाग होता है यह कीबोर्ड और माउस है यह दोनों इंपुट डिवाइस हैं जिसके द्वारा कम्प्यूटर में डाटा भरा जाता है कम्प्यूटर को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब सिस्टम बॉक्स के बगल में मॉनिटर रखिए सिस्टम बॉक्स के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें पोर्ट कहते हैं अब इस तरह से मॉनिटर सिस्टम से जोडा जाता है सिस्टम बॉक्स वीडियो पोर्ट को वीजिये पोर्ट कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA केबल कहते हैं. VGA केबल के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोडा जाता है. Keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं. PS, 2 connector अथवा USB connector. Keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है. Mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है. उसी तरह यदि आप printer को जोडना चाहते हैं तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है. समानांतर port अथवा USB port को system के उप्युक्त port में जोड़ दें. अब हम computer को बिजली के main board से कैसे जोड़ सकते हैं? Computer दो बिजली supply के तारों के साथ आता है. एक बिजली supply तार को system unit के बिजली supply plug में तथा दूसरे तार को monitor के port से प्लग करें. उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोड़ें. क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल, computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें. पहले system unit, वर monitor दोनों की बिजली supply चालू करें. तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें. वर monitor का power button दबा कर उसे चालू करें. अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि monitor पर display आने लगा है. इसे boot screen कहते हैं. धीरे-धीरे सभी software लोड हो जाएं, तो computer प्रयोग के लिए तयार है. धन्यवाद गीता, पहली बार न केवल computer को देखा है, बल्कि उसे चालू करना भी सीखा है. हाँ, computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी. अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी? बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं? हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाता हूँ. हाँ, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कारियों वो उप्योगों के बारे में चानते हैं. जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है, जिससे आप call कर सकते हैं. Call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं. वो प्राप्त कर सकते हैं. आधुनिक mobile phone में कई तरह की विशिश्टाएं होती हैं, जैसा की internet, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह phone smartphone कहलाते हैं. कुछ mobile phone में दो-दो SIM card एक साथ ही fit हो जाते हैं. इन्हें dual SIM phone कहते हैं. Phone के विभिन अंगों को देखें. गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि phone में SIM व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें. पहला, phone को switch off कर दें और पीछे का cover निकाल दें. उसके बाद phone की battery निकाल दें. तब SIM खांचे में SIM डाल दें. अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें और phone को चालू करें. धन्यवाद गिता, मुझे phone की battery चार्ज करने में भी समस्या होती है. चिंता ना करें, बस निम्ल प्रक्रियाओं का अनुसरन करें. पहला, charger को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं. तब charger को phone में लगाएं. कुछ समय बाद, जब mobile battery फुल दिखाए, तो पहले charger को phone से निकालें, फिर दिवार से निकालें. मैं आपको सिखाती हूँ कि phone के बटनों को lock वो unlock कैसे किया जाता है. हमें बटनों को lock क्यूं करना चाहिए? चाचा, जब आप लंबे समय तक phone का प्रयोग न कर रही हूँ, तो उसे lock करके रखना अच्छा होता है. इसकी यह प्रक्रिया है. फोन lock करने के select menu पर जाईए और star बटन दबाईए. अब यह lock कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए phone का unlock बटन दबाईए और तब star बटन दबाईए. में पास यह नया mobile है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेष्टाएं कैसे देखें? आप अपने mobile के विशेष्टाएं देखने के लिए पहले menu आइकन चुएं या menu बटन दबाएं जिससे phone के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं. पुनहा आरंब में जाने के लिए होम आइकन को चुएं या बटन को दबाएं. बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, घंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाएं. बेसिक फोन के लिए पहले मिनू चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं. तब ग्यालरी खोलने के लिए खिसक कर ग्यालरी पर जाएं, जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी. अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चैन कर सकते हैं. टच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया. पहला home icon को छुए फिर menu icon को छुए फिर personalization settings icon को छुए फिर setting icon को छुए फिर profile setting icon को छुए तब ringtone या notification ringtone icon को छुए तब ringtone की सुची में खिसा कर अपनी इच्छा नुसार ringtone चुने तब ठीक ok icon को छुए मैं अपने फोन में अलारम सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी अलाम सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप स्वेंप कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर अलाम घडी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन चुने टच स्क्रीन फोन में निमन प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं, तब घडी को चुएं, तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दी दी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है, जो एक smartphone अत्वा, एक laptop, अत्वा computer की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उपयोग हम इंटरनेट पर browser, mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ है बुकलेट टाबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है, और इसकी कारण प्रणाली दोनों तरफ चूने से कारण करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है। दिये गए स्लोट के जरिये स्लेट PC में जोड़ कर टाबलेट PC में बदले जा सकते हैं। एक रगड टाबलेट उन उपयोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं। इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाऊ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपयोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए। हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं। इन चर्णों का अनुसरन करो। जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें। पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें। तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा। तब पावर आफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें। एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है। आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं। अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वा बाएं खिसकाएं। तो तुमने सीखा कि कैसे लैपटॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं। अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं।